क्षीराद्यं च पृथक् चैव मधूनां चेक्षुसारकैः गव्यक्षीरान्ननैवेद्यं प्रणवेनैव कारयेत्। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने रविवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का। इस कार्यक्रम के अंतर्गत ये वो कार्यक्रम है जो मैं कमेंट से कुंडलियां चुनता हूं और इस सप्ताह भी मैंने छह कुंडलियों का चुनाव किया है। शुरू करते हैं आज का कार्यक्रम। कार्यक्रम के आरंभ में जो मैंने श्लोक पढ़ा है वो शिव पुराण का है, जिसमें भगवान वेदव्यास लिखते हैं कि शिवलिंग पे गाय का दूध, गाय का दही, गाय का घृत, गोमूत्र और गाय का गोबर, इन पांचों से जो पंचगव्य बनता है उससे अलग-अलग भी स्नान कराया जा सकता है, अभिषेक कराया जा सकता है, किया जा सकता है और एक साथ मिला करके भी किया जा सकता है। पंचगव्य बना करके या अलग-अलग भी आप स्नान करवा सकते हैं। अभिषेक मतलब मिला करके ही करना होगा, है ना। पंचगव्य तैयार कर लीजिए, उसके साथ आप चरणामृत तैयार कर लीजिए और तब शिवलिंग पे आवश्यक रूप से उनका अभिषेक करना चाहिए। क्लियर है? आइए विषय पे लेके आता हूं। सबसे पहले जो कुंडली मैंने चुनी है ये कुंडली है at the rate S S X F four K U, ये आईडी है, थोड़ी अच्छी आईडी बना लीजिए बढ़िया नाम से। तो आपने जगन्नाथ जी की तस्वीर लगाई है, नाम है इनका Sunil Kumar, date of birth है सुनील जी का 19 जून उन्नीस सौ पंचानवे, समय है सुबह नौ बज के चौबीस मिनट और जन्मस्थान है सीकर, राजस्थान। श्रीमान आपकी कुंडली कर्क लग्न की बनती है और कर्क लग्न की कुंडली बनती है, लग्न के अधिपति चंद्रमा होते हैं, जाकर के जन्म कुंडली के अष्टम भाव में बैठे हैं, लग्नेश अष्टम भाव में। नवांश कुंडली मकर की बनती है और दशमांशा तुला का बनता है। तो कर्क लग्न की कुंडली में आपकी कुंडली के केंद्र में एक भी ग्रह नहीं है। राहु और केतु आपके जीवन की परेशानियों को बढ़ाने का भी काम कई बार कर रहे हैं। फिलहाल अभी आपको 2025 के जनवरी तक शनि की दशा चली थी, इस वजह से भी आपका भाग्य कई बार अवरुद्ध रहा था। हालांकि आपकी कुंडली में न्याय पक्ष बहुत बढ़िया है, गुरु की दृष्टि नवम भाव पे है और जन्म कुंडली में पंचम भाव में गुरु बैठे हैं। नवम के स्वामी होते हैं गुरु और पंचम में बैठे हैं और पंचम भाव से बैठ करके नवम भाव पे बैठे देख रहे हैं। सप्तम भाव के स्वामी का नवम भाव में बैठना जो शनि होते हैं। शुक्र और बुध एकादशवें भाव में बैठे हैं, जो एजुकेशन, बुद्धि, पढ़ने पढ़ाने का काम, शिक्षकीय योग, आयु अच्छी देना और भाग्य को कई बार अवरोध में लेके जाते हैं।
कर्क लग्न की कुंडली के लिए सप्तम के साथ साथ अष्टम के भी स्वामी होते हैं देवगुरु shanidev, और ये अष्टमेश होकर के भाग्य भाव में बैठ करके भाग्य की निंदा करते हैं या भाग्य को परेशान करते हैं। ये तो अच्छी बात है कि कम से कम आपकी कुंडली में भाग्य के अधिपति और भाग्य के कारक ग्रह गुरु की दृष्टि भाग्य भाव पे थी, इस वजह से कम से कम आपका पक्ष बढ़िया हुआ। आप विदेश जा सकते हैं, विदेशी धन आप अपने जन्मस्थान से दूर जाकर के माता के प्रभाव से, माता के आशीर्वाद से भी धन कमा सकते हैं। कपड़े का काम, दूध दही का काम, बच्चों के कपड़े, बच्चों के खिलौने। आपने जो प्रश्न पूछा है उसने आपने पूछा है प्रश्न कि पत्नी कैसे मिलेगी और जॉब कब तक लगेगी, मुझे सुंदर पत्नी मिलेगी, लव marriage हो सकती है। अरे पहले करियर तो ठीक करिए, नौकरी है ही नहीं, तीन बार प्रश्न पत्नी के बारे में पूछ दिया। मैं आपको बताऊं, आपकी कुंडली में दाम्पत्य ठीक है क्योंकि सप्तमेश और सप्तम भाव के स्वामी दोनों जो होते हैं shanidev आपकी कुंडली में, वो गुरु से दृष्ट हैं। लग्न कर्क का 22 अंश का लग्न बना है। शुक्र और बुध आपकी कुंडली में एकादशवें भाव में बहुत अच्छे बैठे हैं। नवांश कुंडली में शनि राहु केतु का प्रभाव है, इस वजह से विवाह विलंब से होने का खतरा होता है, लेकिन प्रेम विवाह होने के योग बने हैं। करिएगा तो कुंडली मिला करके करिएगा। नवांश कुंडली का पंचम भाव तीन शुभ ग्रहों से प्रभावित, गुरु और सूर्य एकादशवें भाव से पंचम भाव को देख रहे हैं। आपकी कुंडली का यश, मान, प्रतिष्ठा, नौकरी वगैरह का सुख है, आप व्यापार भी कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त दशम स्थान में केतु आपके करियर को रेगुलराइज नहीं कर रहे हैं, तो कोशिश करिए कि कुछ भी अपना काम पहले शुरू किया जाए। 2025 के जनवरी के बाद से लेकर के 2028 के मई तक आपको लगातार अपने करियर पे संपूर्णतया अभी सिर्फ और सिर्फ फोकस करियर पे रखना चाहिए। बाकी आपकी कुंडली में आपका चरित्र ठीक है, धन भाव भी कुंडली में कमजोर नहीं है, पर आपके पास धन बचेगा कम, क्योंकि धन भाव के स्वामी बारह में और बारहवें के स्वामी लाभ में, लाभ भाव में दो शुभ ग्रह बैठ करके पंचम भाव पे दृष्टि डाल रहे हैं, इस वजह से भी आपकी कुंडली का दाम्पत्य पक्ष ठीक है, पत्नी खराब नहीं है, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। लग्न कुंडली में भी यहाँ पापग्रह की राशि बनी है, लेकिन नवांश कुंडली में यहाँ शुभ ग्रह की राशि बन रही है, इस वजह से कुंडली कमजोर नहीं होगी, नवांश कुंडली अच्छी बनी है। आप खाने पीने का काम, कपड़े का काम, पढ़ाने का काम और लॉ वगैरह का क्षेत्र या कानून के जहां पे न्यायालय वगैरह है वहां से बैठ करके आप कोई भी काम अपना कर सकते हैं। कुंडली में चंद्रमा अष्टम में है, आप अपने मन को स्थिर करिए और मन को भटकाइए मत। चरित्र आपका कमजोर नहीं है, सूर्य और गुरु एक दूसरे से छठवें आठवें में जा रहे हैं, इस वजह से हमें अपने आप पे काम करने की आवश्यकता है। आपके प्रश्न पत्नी को लेकर के ज्यादा थे, इस वजह से मैं आपको कहूं दाम्पत्य को लेकर के चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, विवाह टूटने वगैरह का कोई खतरा नहीं है। नवम भाव के नवमांश कुंडली के सप्तम भाव में शनि केतु को देख करके डरिए मत, वहां पे गुरु की उच्च दृष्टि प्राप्त हो रही है। मैंने इस पे एक अलग kundlivishleshan में बात कही थी कि विवाह टूटने का खतरा बिल्कुल भी नहीं होता है अगर गुरु की दृष्टि सप्तम भाव पे पड़ती है तो। करियर में दम आपकी कुंडली में 2025 के जनवरी से दम लगाइए। आप विदेश जाकर के भी धन कमा सकते हैं, अपने घर पे भी रह करके धन कमा सकते हैं। पाचन तंत्र का ध्यान रखिए, रक्त प्रवाह कमजोर ना हो, बीपी शुगर की समस्या ना हो, इसका ध्यान रखना चाहिए। जीवन में परेशानियां आपकी कुंडली में थोड़ी बहुत रहेंगी, क्योंकि मंगल की दृष्टि आठवीं शनि के ऊपर जा रही है, इस वजह से। क्लियर है? उपाय के तौर पे आपको चांदी में मोती धारण करना चाहिए। इस कुंडली के आधार पे आप चाहें तो गुरु वर्गोत्तम है, आप पुखराज भी धारण कर सकते हैं। एकादशी का व्रत, गीता जी के पांचवें अध्याय का प्रत्येक दिन पाठ। क्लियर है? अगली कुंडली पे आते हैं। ये कुंडली है शिवम जी नाम इन्होंने लिखा है, जन्म तारीख है, शिवम नाम है इनका, जन्म तारीख है चौदह एक दो हजार आठ बज के बयालीस मिनट सुबह में, जन्म स्थान दिल्ली। इन्होंने पूछा है कि कारोबार, आपकी कुंडली में आप इंटीरियर से संबंधित कोई भी काम कर सकते हैं। आपने पूछा है कि आप कौन सा काम कर सकते हैं। सजावट से संबंधित जितनी चीजें होती हैं, चाहे वो घर की हो, चाहे वो कपड़े से संबंधित हो, चाहे किसी व्यक्ति से संबंधित हो, आप घर के सजाने के लिए जितने भी कारोबार से संबंधित चीजें आती हैं वो कर सकते हैं। इसके साथ आप, आप इंटीरियर डेकोरेशन जिसको बोलते हैं, विवाह शादी से संबंधित जितनी सामग्रियां होती हैं जिसमें दूल्हा दुल्हन को सजाया जाता है, आप वो कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप जरी का काम कर सकते हैं, कपड़ों में, कपड़ों पे कसीदाकारी वगैरह, कालीन वगैरह का काम कर सकते हैं। घर को सजाने से संबंधित जितने भी होते हैं सामान, आप उससे संबंधित कोई भी काम कर सकते हैं। इस कुंडली में चतुर्थ स्थान में मकर लग्न की कुंडली बनती है। लग्न का मान बाईस अंश का है, इस वजह से आपको कई बार निर्णय लेने में थोड़ी दिक्कत होती है। सूर्य और बुध आपकी कुंडली में बारहवें भाव में और नवांश कुंडली के सप्तम स्थान में शुक्र बैठे हैं। विवाह का सुख इस कुंडली में बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ विवाह ससुराल में जो है, ससुराल जो है वो बहुत धनवान भी है, इसमें कोई संदेह वाली बात नहीं है। आप स्वयं का रोजगार निश्चित रूप से कर सकते हैं। आप धन बचाने की पूरी कोशिश भी करते हैं। व्यक्तित्व तो आपका ठीक है, भ्रम में आप ज्यादा रहते हैं, क्योंकि आपकी कुंडली आप जब किसी बात को कह देते हैं कि ये मैं करने जा रहा हूं तो वो बात निश्चित रूप से नहीं होती है। लग्न में केतु आपको नजर दोष का प्रभाव भी दिखा रहे हैं। चंद्रमा मीन राशि के हैं जिस पे चल रही है साढ़े साती, और शनि नीच के हैं। इस वजह से इस कुंडली में कई बार मन स्थिर होने में दिक्कत होती है। एकाग्रचित्त नहीं है मन, भ्रमित है और बेवजह के गलत तर्कों में भी उलझा हुआ है। अपने आप को स्थित करिए, मंदिर धोने का काम शुरू करिए, शिव जी की खूब पूजा करिए, रुद्राक्ष शिव जी को अर्पित करिए। इसके अतिरिक्त भगवान विष्णु के निमित्त जो कोई भी मंत्र होता हो अपने गुरु से दीक्षित होइए और अपने आप को भगवान नारायण के मंत्रों से अपने आप को सुशोभित करिए। शुक्र एकादशवें भाव में आपके समस्त इच्छाओं की पूर्ति करेंगे। चंद्रमा मीन के हैं और सूर्य से केंद्र में हैं, गुरु से बारहवें हैं। इस वजह से भी कई बार थोड़ी तकलीफ होती है, मेहनत करनी पड़ती है। कई प्रकार के इस कुंडली में दुर्योग भी बन रहे हैं। लग्नेश का नीच का होना, नीच भंग नहीं होना, धन भाव के स्वामी का जन्म कुंडली में नीच का होना, चतुर्थ भाव के स्वामी का शत्रु के साथ परिवर्तन करना, तो मंगल और शनि के साथ ये चीजें बन रही हैं। हालांकि ठीक है, कुंडली बहुत ज्यादा कमजोर नहीं कहूंगा, पर अभी दशा भी ठीक चल रही है। अभी हम लोगों को कम से कम तक अभी हमारे पास 10 साल का समय है, इसमें हम बहुत अच्छा ग्रोथ कर सकते हैं। 30 वर्ष की अवस्था तक हमारे पास एक बहुत अच्छी खासी जो है वो आमदनी हो जाएगी। अभी 2000 के हैं आप, 2024 आ गया तो 24 वर्ष के तो हो गए ना, 2000 से लेकर 2024 तक, तो 24 वर्ष के अभी 6 साल आपके पास आपके करियर के लिए समय बचा हुआ है। क्लियर है? तो मैंने ये बात कही। आप अगर चाहें तो आपकी कुंडली के आधार पे आप सफेद पुखराज धारण कर सकते हैं, ये बहुत ज्यादा फायदा करेगा। लग्न, नवांश और दशमांश कुंडली के आधार पे आपके कर्म में आपके भाग्य का सुख मिल रहा है। भाग्य भंग योग लगा हुआ है, भाग्य भाव के स्वामी बुध बनते हैं, बारह में बैठ गए हैं। सूर्य और बुध का बारह में बैठना व्यक्ति को गलत जगह पे, बैंकिंग, फिनांस आदि इस सभी चीजों पे दिमाग तो लगता है, पर कई बार उसके निर्णय उन सभी क्षेत्रों में गलत भी हो जाते हैं। तो इतनी जो मैंने चीजें कही हैं उससे संबंधित आप कोई भी काम करेंगे तो आपको नुकसान नहीं होगा। खाने पीने का काम भी काफी हद तक आप कर सकते हैं। क्लियर है? अगली कुंडली है at the rate growing vibe, Sahil Kumar नाम है आपका, ये आईडी है। 13 अगस्त उन्नीस सौ नवासी सुबह एक बज के पचपन मिनट, करनाल, हरियाणा। और कुंडली बनती है मिथुन लग्न की। लग्न में ही गुरु बैठे हैं। बहुत अच्छी बात है कि आपकी कुंडली के तीन शुभ ग्रह क्रमशः गुरु, शुक्र और चंद्रमा, जहां लग्न से केंद्र में चंद्रमा, गुरु और शुक्र केंद्र में, गुरु और चंद्रमा केंद्र में, सप्तम स्थान में शनि दिग्बली और बलवान अति विशिष्ट कारक हो जाते हैं। वहां विष दोष जैसी कोई बात नहीं है, पर मन आपका थोड़ा भटका हुआ रहेगा। शुक्र नीच के हैं, लेकिन कोई भी वहां पे खतरा नहीं होगा, क्योंकि वो क्रमशः नवांश कुंडली में मकर में जा रहे हैं। तो यहां पे कन्या राशि में बैठे हैं, नवांश कुंडली में मकर राशि में बैठे हैं तीसरे भाव में। तो ग्रह अपने भाव से पांच घर आगे बैठा है, मित्र के नवांश में चला गया, तो ये बहुत अच्छी बात हो जाती है। आपकी कुंडली का धन क्षेत्र, बुद्धि, विवेक, संतान, दाम्पत्य, पराक्रम और साथ ही साथ क्रिएटिविटी, ये बहुत अच्छा है। आपने पूछा है कि आप नौकरी करें या व्यवसाय। प्रथमतया आपकी कुंडली के चंद्रमा और आपकी कुंडली के छठवें भाव को देख करके मैं आपको सबसे पहले कहूंगा कि पहले कोई नौकरी ढूंढिए। अगर नौकरी मिल जाती है तो उसके साथ आप कोई साइड बिजनेस करिए, क्योंकि आपकी कुंडली का जो दशम स्थान है उसके स्वामी लग्न में बैठे हैं और सप्तम स्थान के स्वामी भी गुरु बैठ करके सप्तम भाव को देख रहे हैं। सप्तम भाव में चंद्रमा और शनि एक साथ बैठ गए। आपकी कुंडली का भाग्य भाव का स्वामी शनि बनता है, दशम सप्तम में आकर के लग्न को देख रहा है, तो भाग्य और दशम दोनों का संबंध बन गया गुरु और शनि की दृष्टि के कारण। इस वजह से आपकी कुंडली हर तरीके से सफल ही है और ये असफल कुंडली नहीं है। आप मेहनती भी हैं, जब जैसा स्वरूप आपको पकड़ना होता है आप उसको धर लेते हैं, और ये आपकी कुंडली की सबसे अच्छी बात है। लग्न का मान पांच अंश का है, थोड़ा और ग्रो करना होगा, जैसे आपने लिखा है ग्रो, तो और थोड़ा ग्रो करिए। सूर्य द्वितीय भाव में है, थोड़ा धन के लिए व्यक्ति का मन चिंतित होता है। शुक्र दिग्बली हैं, खराब नहीं है। चंद्रमा केंद्र में, गुरु केंद्र में आपको आगे ही बढ़ाएंगे, घबराने की कोई बात नहीं है, निश्चिंत रहिए। मैं एक बात और कह दूं, आपका जो करियर है वो धीरे धीरे ग्रोथ करेगा, धीरे धीरे आप आगे बढ़ेंगे, पर निश्चित रूप से आपकी नौकरी में आपको ज्यादा फायदा है। आप पहले नौकरी की तैयारी करिए। शुक्ल एकादशी के चंद्रमा होंगे, क्योंकि चंद्रमा से आठ घर आगे सूर्य बैठे हैं। कर्क राशि के सूर्य अप्रसन्न नहीं होते, बहुत अच्छे होते हैं, खुश होते हैं, वह आपके मन को विश्वास से युक्त रखते हैं। हाँ, ये बात है, कोई खराबी नहीं है कुंडली में, निश्चिंत रहिए। आगे आपकी कुंडली में जो दशा आ रही है 2025 के अक्टूबर से, और अभी तो थोड़ी बाधकेश की दशा चल रही है, चंद्रमा में गुरु हैं और ये दोनों एक दूसरे के सामने आमने आमने सामने बैठे हैं, तो खराब नहीं होगा, पर फिर भी ये थोड़ी बाधाओं के साथ जीवन को आगे बढ़ाते हैं। पर आगे जो दशा आएगी वो 2025 के अक्टूबर के बाद, फिर उसके बाद 27 के मई से ये सारी दशाएं 2028 तक आपके संग खड़ी रहेंगी। आगे बढ़िए, व्यापार दूसरे नंबर पे, पहले नंबर पे नौकरी। व्यापार आप वो भी कर सकते हैं जो आपके पिता करते आए हैं। इस कुंडली को खेल के क्षेत्र में, खेल से संबंधित कारोबार, IT और मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़े हुए नौकरी का काम बहुत अच्छा बनता है। कुंडली अच्छी है, आप परेशान मत होइए। इतना ही आपने पूछा है। आपने और भी पूछा है कि सुख की भी बहुत कमी है और कोई रत्न की जरूरत है क्या? अगर आपको कोई रत्न अभी के नाम पे मैं पहना दूं तो आप चंद्रमा का रत्न मोती पहन लीजिए, इससे आपको भाग्य का भी लाभ मिल जाएगा, कर्म क्षेत्र में मन भी लगने लगेगा। शिव जी की पूजा करिए, निरंतर रूप से भगवान सूर्य की आराधना, ओम आदित्याय नमः का जप, गुरु मंत्र से अपने आप को दीक्षित करिए, किसी को गुरु बनाइए और श्रेष्ठ जन को गुरु बनाइए। इसके अतिरिक्त मन शांत अशांत इसलिए भी रहता है क्योंकि आपकी कुंडली के चतुर्थ भाव में नीच के शनि के ऊपर शन, नीच के शुक्र के ऊपर शनि की दृष्टि है और उस चतुर्थ भाव के ठीक पीछे मंगल केतु जैसे ग्रह बैठे हैं बुध के साथ। इस वजह से मन प्रायः परेशान रहता है, घर में थोड़े बहुत कलह का वातावरण होता है और सांसारिकता थोड़ी कमजोरी सी मिलती है, या ये कह सकते हैं कि सांसारिक सुखों में थोड़ी बाधाएं होती हैं। ये सामान्य बात है क्योंकि आपकी कुंडली में शुक्र नीच के हो रहे हैं, पर नवांश कुंडली में वो ठीक हो रहे हैं, इस वजह से विवाह के बाद चीजें बिल्कुल ही संतुलित हो जाएंगी। संतान वगैरह का सुख आपकी कुंडली में ठीक है, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है। पढ़ने पढ़ाने में आपको मतभेद थोड़ा हुआ होगा, एजुकेशन में थोड़ी बहुत बाधाएं इस कुंडली में मैं देख रहा हूं, पर आगे बढ़िए, रुकिए मत। चंद्रमा आपकी कुंडली में 2025 से शनि को लेके आ रहे हैं, आपकी कुंडली का सप्तम भाव जागृत हो जाएगा, नवम भाव भी जागृत हो जाएगा, दशम भाव भी जागृत हो जाएगा। भाग्य भाव जागृत हो जाने से भाग्य का बल मिल जाता है, तो चिंतित मत होइए, आगे बढ़िए और एनर्जेटिक रहिए और जितना ज्यादा हो सके ब्रह्मचर्य का पालन करिए और सूर्य को अर्घ दीजिए, मंदिर का दर्शन करिए, नित्य प्रति मंदिर में जाकर के ही थोड़ी सी पूजा करने की कोशिश करिए, इससे तुरंत ही रास्ता मिल जाता है। अगली कुंडली मैंने चुनी है आरती व्यास जी की। ये रेगुलर लिखती हैं और ये कुंडली है 24 मार्च उन्नीस सौ छियानवे, ग्यारह बज के चौदह मिनट सुबह में, हैदराबाद, आंध्र प्रदेश। मिथुन लग्न में जीरो अंश का लग्न बना है और राहु की दशा चल रही है। इस वजह से कई बार आपका काम शुरू होते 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 रह जाता है। दिमाग में प्लानिंग इसलिए ज्यादा बनती है क्योंकि बारहवें भाव में चंद्रमा बैठे हैं, दशम स्थान में बहुत सारे ग्रह बैठ गए हैं, जिसमें से तीन ग्रह सूर्य ने अस्त कर रखे हैं। मंगल भी अस्त हो गए, बुध भी अस्त हो गए और शनि भी अस्त हो गए। तो भाग्य का स्वामी अस्त होने से भाग्य बल कमजोर हो गया, मंगल अस्त हो जाने से साहस कम हो गया, बुध अस्त हो जाने से लग्नेश प्रवृत्ति ही कमजोर हो गई। तो इस कुंडली में अभी जो दशा चल रही है राहु की और बुध अस्त हैं, भाग्येश अस्त हो रहे हैं और साथ ही साथ आपकी कुंडली में कहीं ना कहीं शनि मंगल राहु केतु का प्रभाव केंद्र में आ रहा है। इस वजह से गणेश चतुर्थी का व्रत करिए, गणेश जी की पूजा करिए चुपचाप। प्रत्येक दिन गणेश संकट नाशक स्तोत्र का पाठ करने के साथ साथ गणपति अथर्वशीर्ष का एक बार पाठ करिए और इसके अतिरिक्त देवी कवच का पाठ प्रत्येक दिन किया करिए। इससे कम से कम आपकी बुद्धि स्थिर होगी, मन एकाग्र होगा। और आपकी कुंडली की समस्या क्या है कि आप रेगुलर एक जैसा सोचते नहीं हैं, बार बार वो बदल रहा है, बार बार बदल रहा है, चीजें बार बार बदल रही हैं, मन बदल रहा है, परिस्थितियां बदल रही हैं, एक जैसा व्यक्ति नहीं है, दिनचर्या भी कई बार बदल रही है। आरती जी, मैं आपको एक बात कहता हूं, आपकी कुंडली में अभी राहु की दशा चल रही है और 2025 के पांचवें महीने से आने वाले हैं राहु में शुक्र। कोशिश करिए कि 2025 के पांचवें महीने से पहले कोई आपका एक कारोबार सेट हो जाए, क्योंकि जैसे 2025 के पांचवें महीने से लेकर के 2028 के पांचवें महीने तक की जो दशा रहेगी वो अच्छी खासी जा सकती है, क्योंकि त्रिकोण के स्वामी केंद्र में बैठे हैं और बहुत अच्छी बात है कि वो ग्रह आपकी कुंडली में अस्त नहीं है। किसी एक मंगलवार को, महीने के चार मंगलवार में से किसी एक मंगलवार को या शनिवार को हनुमान चालीसा 108 बार पढ़िए। इसके अतिरिक्त एक लाजवर्त धारण करिए, चतुर्थी का व्रत आरंभ करिए और गीता जी के एकादशवें अध्याय का पाठ लगातार करिए प्रत्येक दिन सुबह में बिना खाए पिए स्नान करने के तुरंत बाद। इसके अतिरिक्त किसी मंदिर का दर्शन नियमित रूप से करिए, माथा पटकिए, पंचांग प्रणाम करिए। महिलाओं को साष्टांग नहीं करना चाहिए प्रणाम, उन्हें पंचांग प्रणाम करना चाहिए। तो मैं आपको कहूंगा आप पंचांग प्रणाम करिए, ठाकुर जी के पास जा करके उनसे इच्छा स्वरूप अपने भाव प्रकट करिए, धीरे धीरे पटरी पे आ जाएंगे। लग्न जीरो अंश का बना है ना, आपकी कुंडली में यही समस्या है, नहीं तो इस कुंडली में ऐसी कोई बात नहीं है। दशम स्थान में बहुत सारे ग्रह बैठ जाते हैं या किसी भी भाव में, तो वो भाव थोड़ा सफोकेट होने लगता है, इस वजह से कई बार परेशानी आती है। दशमांशा कुंडली का लग्नेश अष्टम भाव में है, बहुत सावधानी से सतर्क होकर के खाने पीने का काम आप कर सकते हैं, टिफिन सर्विस का काम कर सकते हैं, उसके बाद कपड़े का काम भी कर सकते हैं, कपड़े सिलने का काम कर सकते हैं, ब्यूटी प्रोडक्ट से संबंधित काम कर सकते हैं और मिठाइयां, ड्राई फ्रूट का काम, ये छह काम आप कर सकते हैं। क्लियर है? अपने व्यक्तित्व को बल देने के लिए नियमित रूप से बजरंगबली के मंदिर का दर्शन, सूर्य को अर्घ, रविवार को नमक का सेवन बिल्कुल बंद, गीता जी के एकादशवें अध्याय का पाठ, चतुर्थी का व्रत आरंभ करिए, प्रत्येक दिन गीता जी के एकादशवें अध्याय का पाठ लगातार करिए, लाजवर्त धारण करिए, लगातार करिए, गारंटी देता हूं तुरंत ठीक हो जाएंगे, निश्चित रूप से लिख के दे सकता हूं, मुझे मेरे विश्वास है उपाय पे। आइए अगली कुंडली जो मैंने चुनी है ये है साबिन पाठक, काठमांडू नेपाल से इन्होंने कुंडली भेजी है। इनकी कुंडली मैंने पहले फ्री कुंडली वाली में भी देखी थी शायद। 9 जुलाई 1990, बाईस बज के सत्रह मिनट, काठमांडू। पर आप इतना लिखते हैं कि मुझे आपकी कुंडली लेनी पड़ी। और आपने प्रश्न पूछा है, मुझे सोसाइटी के लिए, गरीब लोगों के लिए कुछ करना है, कर पाऊंगा क्या? सबसे पहले तो बात उठती है कि ये भाव आया क्यों, और वो भाव इसलिए है क्योंकि आपके कुंडली का नवम भाव बलवान है, तो बिल्कुल कर पाएंगे, इसमें कोई संदेह नहीं है। राहु की बारहवें भाव से दृष्टि कुंभ लग्न की कुंडली में तेईस अंश का लग्न बना है, थोड़ा ढलान है, देर से काम होगा, पर बारहवें भाव में राहु और चंद्रमा के कारण दिमाग अस्वस्थ है अब और परेशान भी है। बेवजह की बातों पे आपका दिमाग ज्यादा नष्ट होता है, बेवजह का तर्क आपका दिमाग ज्यादा करता है। गणेश जी के मंत्रों का जप करिए, गणपति संकटनाशक स्तोत्र और गणपति अथर्वशीर्ष, ये दोनों प्रत्येक दिन किया करिए। आपका चरित्र बहुत अच्छा है, आप धर्म से जोड़ करके, पूजा पाठ से जोड़ करके और चैरिटेबल ट्रस्ट से जोड़ करके, पर्यावरण से संबंधित गरीबों के लिए, बच्चों के लिए कुछ भी काम करना चाहते हैं, सौ प्रतिशत आपका वो काम सफल होगा। आप पराक्रमी हैं, न्यायप्रिय हैं, चरित्रवान हैं, ज्ञानी हैं, पर आपका मन परेशान है, तो हमें उसी को बलवान बनाना है। रुद्राक्ष धारण करिए, प्याज लहसुन का सेवन मत करिए, नमक का सेवन बिल्कुल कम करिए, अपने कुल देवता की उपासना करिए, रविवार के दिन या अमावस्या को दीपदान करिए। आप खाने पीने का कोई भी काम कर सकते हैं, इसके साथ साथ मीठी चीजों का कोई भी काम कर सकते हैं, ट्रस्ट बना सकते हैं, वृक्षारोपण का काम कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त आप IT sector में भी जोड़ करके कोई काम कर सकते हैं। कपड़े का काम भी आपकी कुंडली में बहुत अच्छा बनेगा। सबसे बढ़िया इस कुंडली में खाने का काम बहुत उत्तम रहेगा। पंचमेश शत्रु के घर में बैठे हैं, इस वजह से भी कई बार आपका काम रुक रहा है। इस कुंडली में चंद्रमा की दशा, गुरु में जो चंद्रमा आएंगे 2035 से लेकर के 36 में, उसमें सावधान रहिएगा, और 37 के जून से लेकर के दो के अक्टूबर तक ये एक कमजोर दशा रहेगी। इसके अतिरिक्त आपकी कुंडली में एक अच्छा समय 2025 के दिसंबर के बाद आएगा। पीछे आपने राहु की दशा झेली है जिसमें मन बड़ा परेशान और सबसे खराब दशा रही, लेकिन अब गुरु की दशा आ गई है, लाभेश लाभ को देख रहे हैं, विवाह भी होगा, संतति भी इसी में होगी, गाड़ियां भी खरीदेंगे, जमीन भी खरीदेंगे, समाज में नाम भी होगा इसी गुरु की दशा में। गारंटी लिख के देता हूं, इसमें कोई रोक नहीं सकता है, क्योंकि गुरु आपकी कुंडली में ठीक बैठे हैं, नवांश में भी लग्न में भी ऐसा मेरे अंदर कहने की शक्ति नहीं है कि मैं ऐसा कर रहा हूं, ये मैं ग्रहों को देख करके कह रहा हूं। तो आपकी कुंडली में लग्न में भी, नवांश में भी और दशमांशा में भी व्यापार ठीक है, आपको व्यापार करना चाहिए और इस क्षेत्र से जुड़ करके आप कोई भी काम करेंगे तो सफल हो जाएंगे। बाकी आपकी कुंडली में चंद्रमा शुक्ल पक्ष के नहीं है, कृष्ण पक्ष के द्वितीय तिथि के हैं, इस वजह से शुभ ग्रह बने हुए हैं तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन वो बारहवें भाव में भयंकर ग्रहण है, इस वजह से पत्नी के साथ शारीरिक संबंधों में दिक्कत हो सकती है, मन परेशान रहता है, घर परिवार में कलह का वातावरण बनता है और प्रायः इकट्ठा करने में व्यक्ति को दिक्कत होती है। आप सबसे ज्यादा शिव जी की पूजा करिए, तांबे का नाग अर्पित करिए, पूर्वजों की पूजा करिए, कुल देवता के नाम पे दीपक जलाइए, वास्तु देवता के नाम पे दीपक जलाइए। छोटे भाई बड़े भाई के साथ आपके संबंध अच्छे हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। समय 2025 के दिसंबर से अच्छा आ रहा है, हमें काम करना चाहिए। आत्मविश्वास बना के रखिए, कुंडली अच्छी है। लग्नेश का लाभ भाव में जाकर के लग्न को देखना यह बहुत उत्तम बात होती है। बहुत अच्छी बात है कि लग्न के अधिपति आपकी कुंडली में एकादश में बैठ करके लग्न को वापस देख रहे हैं, अष्टम भाव पे उनकी दृष्टि है। अब क्या चाहते हैं, बहुत अच्छी बात है, खूब आगे बढ़िए। अगली कुंडली मैंने जो चुनी है ये है विवान थप्पन 2023। डेट ऑफ बर्थ इनका है 14/10/2023, अक्टूबर का ये लड़का है, दो बज के बीस मिनट दोपहर में, लुधियाना पंजाब। मकर लग्न की कुंडली बनी है बच्चे की, कन्या राशि है, राशि के स्वामी बलवान हैं, सूर्य बुध और चंद्रमा एकादशवें भाव से पहले मतलब नवम भाव में बैठे हैं, ये ठीक है। दशम स्थान इसका ठीक होगा। गुरु राहु और केतु के संपर्क में है, शनि और मंगल राहु केतु का प्रभाव गुरु पे है। हमें इसको उच्चतम संस्कार देने हैं, क्योंकि गुरु जब राहु के साथ चले जाते हैं तो व्यक्ति अपने मन को शांत रखने वाला कर्म नहीं करता है, कई बार वो परेशान करने वाला काम करने लगता है। निद्रा पे फोकस बढ़ाने की आवश्यकता है। मंगल इसके ठीक है, इस वजह से ये प्राप्त कर जाएगा। ये वाणी इसकी गंभीर होगी, सुखी होगा, इसमें कोई तो दिक्कत वाली बात नहीं है। भवन भूमि वाहन आदि का सुख ठीक होगा। इसके संबंध पिता से कमजोर ना हो, इसका ध्यान विशेष रखना होगा। बाकी अभी मंगल की दशा चल रही है। मकर लग्न की कुंडली के लिए मंगल सुख और एकादशवें के अधिपति होकर के जाकर के जन्म कुंडली के दशम स्थान में बैठे हैं। नवांश कुंडली में लग्नेश होकर के भाग्य भाव में बैठ रहे हैं। दशमांशा कुंडली में भी मंगल बारहवें हैं। बजरंग बली की पूजा, सुंदरकांड का पाठ, नित्य प्रति मंदिर का दर्शन, सरसों तेल का दान, तुला दान अक्टूबर जो आ रहा है, 14 अक्टूबर जो अभी आएगा, उसमें इस बच्चे के वजन के बराबर तुला दान करवाइए। आप लोग जन्मदिन में जो मनाते हैं ना, पता नहीं क्या क्या डिमडाम पश्चिमी सभ्यता को, वैसा मत करो। इस, इसका जो जन्म होगा, ये मैं आपको बताऊं कि मैं आपको डिटेल बता देता हूं कि इसका जन्मदिन मनाना है भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को।
चौदह अक्टूबर को नहीं मनाना है। भाद्रपद माह में कृष्ण पक्ष आएगा और अमावस्या तिथि, उस दिन इसका जन्मदिन मनाइए। नक्षत्र जो मिल जाए तो आप हस्त नक्षत्र अगर मिल जाता है उसी के आसपास, तो आप हस्त नक्षत्र में भी मना सकते हैं। तीनों छोड़ करके आप भाद्रपद माह में कृष्ण पक्ष में अमावस्या के निकट जो हस्त नक्षत्र मिल जाए, अगर उसी के आसपास अगर मिल जाएगा तो आप जन्म में नक्षत्र का देखना होता है। जैसे कृष्ण जन्माष्टमी अभी बीती तो उसमें रोहिणी नक्षत्र देखा जाता है, तो उसी तरीके से अगर नक्षत्र के हिसाब से दो तीन दिन आगे पीछे भी अगर मिल रहा हो तो हमें नक्षत्र में ही जन्मदिन मनाना चाहिए। तिथि मैंने बताई भाद्रपद कृष्ण अमावस्या। अभी ये भाद्रपद महीना ही चल रहा है, भाद्रपद है, कृष्ण पक्ष की त्रयोदशी तिथि है, दो दिन बाद ही इस बच्चे का जन्मदिन आएगा, कृष्ण अमावस्या है ना। भाद्रपद माह कृष्ण पक्ष चल रहा है, आज त्रयोदशी तिथि है तो चतुर्दशी, उसके बाद अमावस्या, परसों ही दिन। और ऐसे आप अगर हिंदी महीने में मनाएंगे तो चौदह अक्टूबर, अभी पूरा चौदह दिन बाकी है, आज तीस तारीख है, तो अभी पूरा चौदह दिन से पहले ही आपका जन्म तिथि आ जाएगा। और इसी तिथि वार के दिन, इसी नक्षत्र के दिन आप दान पुण्य इसका जन्म तिथि मनाया जाए तो बहुत उत्तम रहेगा। क्लियर है? कुछ इसी तरीके से आज के इस छह kundlivishleshan के कार्यक्रम का समापन करते हैं। आप लोग बन के रहिए, प्रत्येक दिन लिखा करिए ताकि मुझे कुंडलियों को चुनने में आसानी हो जाए। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।